नए महीने का पहला वीकेंड है, लेकिन इस वीकेंड पर मस्ती करने की शायद ना तो लोगों के पास फुर्सत होगी और ना ही जेब में गर्मी होगी, क्योंकि कैश की कतारें अब तक कम नहीं हुई हैं। इक्का दुक्का एटीएम काम कर रहे हैं जिन पर कतारों की लंबी डराने वाली लाइनें हैं, जिसका मतलब यह है कि छुट्टी का दिन जो है वो देश को एटीएम की कतारों में बिताना पड़ सकता है। तो वहीं नोटबंदी से जुड़ी दूसरी अहम खबर यह है कि एक हजार और पांच सौ के पुराने जो नोट है वो बीती, बीती रात से पूरी तरह से बंद हो गए हैं। चाहे टोल प्लाजा हो, पेट्रोल पंप हो, कहीं भी पुराने नोट अब नहीं चल पाएंगे। यानी देश में पुराने नोटों का चलन अब अवैध होगा। लोगों के पास जो 1000 और 500 के पुराने नोट बाकी हैं वो अब केवल बैंकों में ही बदले जा सकते हैं। बीती रात से ही पेट्रोल पंप ने पुराने नोट लेने बंद कर दिए, तो वहीं नोटबंदी के बाद से ही देश भर के नेशनल हाईवे पर टोल प्लाजा अब तक फ्री थे, लेकिन बीती रात से लोगों को अब टोल नाकों पर टोल टैक्स देना पड़ रहा है। तो वहीं आयकर विभाग ने जनधन खातों में कालेधन के खेल का खुलासा भी किया। छह राज्यों के जनधन खातों की पड़ताल के बाद पता लगा कि इन खातों में एक करोड़ चौसठ लाख की बेहिसाब रकम जमा कराई गई है। बिहार में तो केवल एक ही खाते में 40 लाख रुपए जमा कराए गए हैं। आयकर विभाग जनधन खाते में हुए लेन देन पर खास नजर रखे हुए है।